क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स, जय हिंद। स्टूडेंट्स, सामाजिक विज्ञान सिविक्स के अध्याय पाँच का अध्ययन करते हुए अभी हम Democratic Rights यानी कि लोकतांत्रिक अधिकार का अध्ययन कर रहे हैं। और स्टूडेंट्स, मैं बता दूं कि लोकतांत्रिक अधिकार चैप्टर का ये चौथा वीडियो है। इसके पहले मैं तीन वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर चुका हूँ। और स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं कि यदि आप एनसीईआरटी बुक का अध्ययन कर रहे हैं तो अभी आपको पेज नंबर 76 यानी छिहत्तर पे फोकस करना है। और यदि आप जेसीईआरटी के बुक से अध्ययन कर रहे हैं तो आपको पेज नंबर 82 यानी बेरासी पे फोकस करना है। और स्टूडेंट्स, हमारे समक्ष जो टॉपिक है उस टॉपिक का नाम है कोसोवो में जातीय नरसंहार। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो के माध्यम से आप जानेंगे कि कोसोवो कहाँ है, जातीय नरसंहार का मतलब क्या होता है और कोसोवो में जो जातीय नरसंहार हुआ उसका लोकतांत्रिक अधिकार से क्या संबंध है। तो इन कई बातों का अध्ययन आप जानेंगे और आपको ये भी पता चलेगा कि लोकतांत्रिक अधिकार जो है वो किसी समाज के लिए, किसी देश के लिए कितना ज़रूरी है और इन अधिकारों में जब कटौती होती है तो किसी खास समूह पे, किसी खास वर्ग पे, किसी खास जाति पे क्या उसका प्रभाव पड़ सकता है, उसको भी हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। तो आज हम जिस प्रकार से एक ऐसे युग में जी रहे हैं जहाँ की बहुत सारे लोकतांत्रिक अधिकार हमें मिले हुए हैं और उन लोकतांत्रिक अधिकारों में, अधिकारों के अंतर्गत हम लोगों को जीना भी आ गया है। बावजूद इसके बहुत सारे ऐसे देश हैं जहां लोकतांत्रिक अधिकारों का हनन होता है। तो हम लोग देखते हैं कि भाई इस तरह का हनन कहाँ होता है, क्यों होता है, किस लिए होता है, इन बातों की जानकारी हमें होनी चाहिए। तो स्टूडेंट, जो हम लोग पढ़ रहे हैं टॉपिक कोसोवो में जातीय नरसंहार, इसको हम लोग अंग्रेजी में कहेंगे ethnic massacre in Kosovo. Kosovo तो स्थान का नाम है, है ना। तो आगे मैं बताऊंगा इसकी जो भौगोलिक पृष्ठभूमि है वो भी मैं बताने का प्रयास करूंगा, नक्शे के माध्यम से भी बताऊंगा कि कोसोवो कहाँ पे है। ठीक है स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स, अब आप स्क्रीन पे फोकस कीजिए। कोसोवो का जातीय नरसंहार, ethnic massacre in Kosovo. Kosovo पुराने युगोस्लाविया का एक प्रांत था जो अब टूटकर अलग देश बन चुका है।
ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, आपके समक्ष एक नाम आ रहा है, एक देश का नाम आ रहा है जिसका नाम है युगोस्लाविया। यदि अभी आप यूरोप के नक्शे में युगोस्लाविया को ढूंढेंगे तो युगोस्लाविया आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि युगोस्लाविया नाम का देश अब नहीं है। ठीक है, तो युगोस्लाविया से टूटकर अभी कई अलग-अलग देश बन चुके हैं, कई देश बन चुके हैं और उन्हीं में से कोसोवो भी अब एक देश बन चुका है। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, कोसोवो पुराने युगोस्लाविया का एक प्रांत था जो अब टूटकर अलग देश बन चुका है। ठीक है, कोसोवो का क्षेत्रफल आज लगभग दस हजार आठ सौ सत्तासी वर्ग किलोमीटर है, जो कि आज हमारे झारखंड राज्य के दो जिलों पश्चिमी सिंहभूम सात हज़ार दो सौ चौबीस किलो स्क्वायर किलोमीटर और पूर्वी सिंहभूम तीन हज़ार पाँच सौ बासठ स्क्वायर किलोमीटर की सम्मिलित क्षेत्रफल दस हज़ार सात सौ छियासी वर्ग किलोमीटर के आसपास है। समझने का प्रयास कीजिए स्टूडेंट्स कि झारखंड राज्य के दो जिलों का मैं नाम ले रहा हूँ, एक पश्चिमी सिंहभूम, एक पूर्वी सिंहभूम। वास्तव में मैं झारखंड राज्य के विद्यार्थियों को ये अनुमान कराना चाहता हूँ, ये आभास कराना चाहता हूँ कि आपके राज्य के दो जिले जो पश्चिमी सिंहभूम है और पूर्वी सिंहभूम है, उन दोनों जिलों के कुल क्षेत्रफल को यदि हम जोड़ दें तो वो होता है दस हज़ार सात सौ छियासी स्क्वायर किलोमीटर और कोसोवो का जो क्षेत्रफल है वो है दस हज़ार आठ सौ सत्तासी किलोमीटर वर्ग किलोमीटर। ठीक है, तो इसका मतलब यह हुआ कि पूर्वी सिंहभूम और पश्चिमी सिंहभूम मिलाकर जितनी ज़मीन होती है उतना ही ज़मीन है कोसोवो का, यानी कि बहुत ही छोटा सा एक देश है ना। यह कहना होगा कि युगोस्लाविया का एक छोटा सा प्रांत। ठीक है, यहाँ तक आप समझ गए होंगे। स्टूडेंट्स, आपके समक्ष यूरोप का एक नक्शा है, यूरोप का एक आउटलाइन मैप है जिसे हाथ से बनाया गया है। तो स्टूडेंट्स, आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, सबसे आपके बाईं हाथ की ओर देखिए एक देश दिखाई दे रहा है स्पेन। स्पेन के जस्ट बगल में फ्रांस, फ्रांस के उत्तर पूरब में बेल्जियम, पूरब में जर्मनी, फ्रांस के पूरब में स्विट्जरलैंड, फ्रांस के दक्षिण पूर्व में इटली। ठीक है, इटली से ही सटा हुआ एक देश ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया नहीं, ऑस्ट्रेलिया तो एक अलग महादेश है, महादेश भी है और देश भी है, ऑस्ट्रिया, ठीक है। और उसके ठीक नीचे देखिए मैंने अंकित किया हुआ है one two three four five six seven eight. Students ध्यान दीजिएगा, यही जो आठों देश आपको दिखाई दे रहे हैं, इन आठों देशों को किसी समय हम लोग युगोस्लाविया बोल, बोलते थे। क्या बोलते थे? युगोस्लाविया, ठीक है। One two three four five six seven eight जो देश नजर आ रहे हैं। पहला देखिए एक नंबर, एक नंबर देखिए जो लाल से अंकित है उसको हम लोग कहेंगे स्लोवेनिया, ठीक है, ठीक है। युगोस्लाविया का एक प्रांत स्लोवेनिया। दो नंबर में देखिए क्रोएशिया, है ना, ये वही क्रोएशिया है जो 2018 के फुटबॉल वर्ल्ड कप के फाइनल में खेला था फ्रांस के विरुद्ध। बात समझिएगा, ये क्रोएट, यहाँ के लोगों को क्रोएट बोला जाता है, ठीक है। अब तीन नंबर देखिए बोस्निया हर्जगोविना, पहला स्लोवेनिया, दूसरा क्रोएशिया, तीसरा बोस्निया हर्जगोविना। स्टूडेंट्स अभी चार नंबर को मैं छोड़ रहा हूँ, पांच बताता हूँ। पांच देखिए मॉन्टेनेग्रो, छः को भी छोड़ देता हूँ। सात देखिए अल्बानिया और आठ देखिए मेसिडोनिया। अब रह गया क्या, चार नंबर सर्बिया और पांच नंबर, सॉरी छः नंबर कोसोवो। चार नंबर सर्बिया और छः नंबर कोसोवो। बात को समझिएगा। तो चार नंबर देश जो है, जो कि स्काई कलर में आपको नजर आ रहा है, वो है सर्बिया। और सर्बिया का ही एक प्रांत है कोसोवो, जो लाल लाल में जो अंकित है छः नंबर वाला, यानी कि चार नंबर वाला जो बड़ा सा देश है सर्बिया, उसी का एक प्रांत है कोसोवो जो लाल में अंकित है छः नंबर में। बात को समझिएगा, ठीक है। तो ये जो कोसोवो है, यही कोसोवो सर्बिया से अलग होना चाहता है। ध्यान दीजिएगा कि युगोस्लाविया से तो सभी टूट ही गए। युगोस्लाविया से स्लोवेनिया अलग हुआ, क्रोएशिया अलग हुआ, बोस्निया हर्जेगोविना अलग हुआ, सर्बिया अलग हुआ, मोंटेनेग्रो अलग हुआ, अल्बानिया अलग हुआ, मैसिडोनिया अलग हुआ, ये सारे अलग हो गए। लेकिन अब यहाँ बात हो रही है सर्बिया से टूटकर अलग होना, होने का मामला है कोसोवो का। अब भाई सवाल यह है कि सर्बिया से कोसोवो क्यों टूटकर अलग होना चाहता है? स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं कि सर्बिया जो है वो ईसाई बहुल देश है।
ध्यान दीजिएगा, सर्बिया जो है वो ईसाई बहुल देश है और कोसोवो जो छह नंबर प्रांत आपको नजर आ रहा है, कोसोवो जो है वहाँ पर मुसलमानों की संख्या ज़्यादा है। जैसे भारत के, की, की बात को आप सोचिए कि भारत एक देश है, लेकिन जम्मू कश्मीर एक ऐसा क्षेत्र है, कश्मीर एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर मुसलमानों की संख्या अधिक है और ये लोग अलग होना चाहते हैं। ठीक है, उसी तरह से सर्बिया से कोसोवो अलग होना चाहता है। आई बात समझ में? तो मामला यहीं पे आके रुका हुआ है कि सर्बिया से कोसोवो अलग होना चाहता है। अब आप पूछेंगे कि क्या सर्बिया से कोसोवो अलग हो गया? तो हाँ, बहुत सारे देश, देशों ने उसे मान्यता दे दी है, लेकिन सर्बिया, सर्बिया ने तो आज तक उसको मान्यता नहीं दी है। ठीक है, बहुत सारे देशों ने मान्यता दे दी और बहुत सारे देशों ने मान्यता नहीं दी है। ठीक है, चलिए स्टूडेंट्स, अब आप विषय को समझ गए होंगे क्योंकि नक्शा को मैंने आपको दिखाया और समझाया भी। तो सर्बिया कोसोवो की स्वतंत्रता को नहीं मानता। जैसे भारत कभी भी नहीं चाहेगा कि वो जम्मू और कश्मीर को एक अलग देश बनने दे। क्या भारत चाहेगा कि कश्मीर एक अलग देश बने या भारत का ही एक प्रांत रहे? उसी तरह से जो सर्बिया है वो कोसोवो की स्वतंत्रता को नहीं मानता। ठीक है, सर्बिया एक ईसाई बहुल देश है जिसका एक हिस्सा कोसोवो में लगभग पंचानवे प्रतिशत मुसलमान रहते हैं। अभी अभी मैंने बताया कि सर्बिया देश का ही एक प्रांत है जिसका नाम है कोसोवो, और उस स्थान पे जो मुसलमानों की संख्या है वो लगभग पंचानवे प्रतिशत है, पाँच प्रतिशत ईसाई लोग हैं। ठीक है, कोसोवो के लोग सर्बिया के साथ नहीं रहना चाहते, जैसे भारत में कश्मीर के लोग भारत में भारत के साथ नहीं रहना चाहते, या रहना भी चाहते हैं तो वहाँ आतंकवादी गतिविधियाँ इतना ज़्यादा है कि जो सही लोग हैं वो लोग भारत का साथ देना भी, साथ देने से चूकते हैं, डरते हैं। आई बात समझ में? अब आगे देखिए, कोसोवो क्षेत्र में अल्बेनियन लोगों की संख्या बहुत, अल्बेनियन कौन है? अल्बेनियन मुस्लिम लोग हैं। ठीक है, कोसोवो क्षेत्र में अल्बेनियन लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा है, जबकि संपूर्ण सर्बे, सर्बिया के हिसाब से सर्ब लोग बहुसंख्यक हैं, यानी ईसाई लोग बहुसंख्यक हैं। यहाँ तक आप समझे होंगे। स्टूडेंट्स, आपका ध्यान स्क्रीन पे होना चाहिए। देखिए, विद्यार्थी यह समझने का प्रयास करें कि एक प्रजातांत्रिक तरीके से चुनी हुई सरकार भी किस प्रकार नागरिक अधिकारों का उल्लंघन कर सकती है।
विद्यार्थी यह समझने का प्रयास करें कि एक प्रजातांत्रिक तरीके से चुनी हुई सरकार भी किस प्रकार नागरिक अधिकारों का उल्लंघन कर सकती है। स्टूडेंट्स, मैंने आपको पहले ही बताया था, हेलो स्टूडेंट्स, मैंने आपको पहले ही बताया था कि हम लोग लोकतांत्रिक अधिकार का अध्ययन कर रहे हैं और लोकतांत्रिक अधिकार का अध्ययन करते करते हम लोग कोसोवो तक पहुंच गए हैं। ठीक है, तो हम लोग कोसोवो क्यों पहुंचे हैं, क्या ऐसा, कौन सा ऐसा कारण है कि हम लोग कोसोवो पहुंचे हैं? कोसोवो पहुंचने का कारण स्टूडेंट्स ये है, वहाँ का मुद्दा हम लोग इसलिए उठा रहे हैं क्योंकि हम लोग यहाँ पे ये अध्ययन करने वाले हैं कि एक लोकतांत्रिक तरीके से जो चुनी हुई सरकार है वो भी कभी-कभी ऐसा कर सकती है कि वो नागरिक अधिकारों का उल्लंघन करे, है ना, और करती भी है। तो ऐसे में जब कोसोवो सर्बिया से अलग होना चाहता था, सर्बिया में एक संकीर्ण सोच के सर्ब राष्ट्रवादी Milosevic, a narrow minded Serb nationalist Milosevic ने यहाँ के चुनाव में जीत हासिल की। स्टूडेंट्स, थोड़ा फिर से इस बात को समझने की कोशिश कीजिए कि कोसोवो के लोग अलग होना चाहते हैं, ठीक उसी प्रकार से जैसे कश्मीर के लोग भारत से अलग होना चाहते हैं। वैसे ही समय में सर्बिया में इलेक्शन होता है और उस इलेक्शन में एक नेता चुने जाते हैं जिनका नाम है मिलोसेविक। ठीक है, जैसे हमारे देश में इलेक्शन होता है वैसे ही सर्बिया में इलेक्शन हुआ और वहाँ पे मिलोसेविक नाम के एक जो हैं नेता बनते हैं, वहाँ के प्रधानमंत्री बनते हैं। कहाँ के? सर्बिया के। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। एथनिक मैस्कर इन कोसोवो। चूंकि मिलोसेविक सर्ब था और उसकी विचारधारा उग्र राष्ट्रवाद की थी, इसीलिए इन्हीं के नेतृत्व में जब सर्बिया में सरकार बनी तो अपने ही देश के एक क्षेत्र कोसोवो, जो कि स्वतंत्र होना चाहता था, वहाँ के मुसलमानों के विरुद्ध भारी सख्ती से पेश आया। बात को समझिए, सर्बिया में चुनाव होता है, चुनाव होने के बाद सर्बिया के प्रधानमंत्री जो बनते हैं उनका नाम था स्लोबोदान मिलोसेविक। उनको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं मिलोसेविक। और ये मिलोसेविक क्या करते हैं, अपने ही देश के एक प्रांत जिसको हम लोग नाम दे, जिसका नाम है कोसोवो, उस क्षेत्र में जो वहाँ की जो जनता है मुस्लिम, उन लोगों के साथ सख्ती से पेश आते हैं। सख्ती से पेश आने का मतलब कड़ाई से पेश आना। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए अब आगे देखिए स्क्रीन पे, कोसोवो की समस्या को समझने के लिए हम सबको कश्मीर की समस्या को समझना होगा। मतलब बार बार मैं कश्मीर का नाम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स यदि देखा जाए तो यूरोप के विभिन्न देशों की जानकारी वो लोग नहीं रखते हैं, लेकिन अपने देश का एग्जाम्पल को यदि सामने रखें तो उनको सारी बातें समझ में आ जाएगी। तो क्लास नाइन्थ के अधिकांश स्टूडेंट्स को इतना तो ज़रूर पता है कि भारत देश का एक प्रांत है जम्मू और कश्मीर, और वहाँ कश्मीर के जो लोग हैं वो भारत से अलग होने के लिए वो लोग अपना आंदोलन चलाते रहते हैं और चला भी रहे हैं। उसमें एक विदेशी ताकत है पाकिस्तान, वो उसकी सहायता करता है, चीन भी उसकी सहायता करता है, और भी बहुत सारे ऐसे देश होंगे जो लुक छिप कर कश्मीर के लोगों की सहायता करते होंगे। ठीक है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि कश्मीर के लोगों पर हम लोग कोई दमन चक्र चलाएं, ऐसे नहीं होता है। मतलब इंसान के लिए इंसानियत का ही व्यवहार होना चाहिए। ऐसा नहीं कि हम वहाँ की जनता को जो है वो सताने का काम करें, भारत सरकार जो है वो जम्मू कश्मीर की जनता को सताने का काम करे, ये सही बात नहीं है। ठीक है, प्रजातंत्र में ये चीज़ संभव नहीं है और होना भी नहीं चाहिए। तो चलिए देखिए आगे, कोसोवो की समस्या को समझने के लिए हम सबको कश्मीर की समस्या को समझना होगा। भले ही अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में जो भी आकलन करे, लेकिन 1948 से आज तक भारत सरकार कश्मीरियों के लिए लगातार विकास योजनाएं चलाती आ रही है और यहाँ जो सख्ती दिखाई देती है वह पड़ोस में पाकिस्तान जैसे देश के उकसावे की कार्रवाई पर अंकुश लगाने के लिए की जाती है। तो स्टूडेंट्स, यहाँ ये बताया जा रहा है आपको कि भारत आज़ाद होने के बाद 1948 से ही कश्मीर की स्थिति जो है एक तरह से बहुत नाजुक बनी रही। कश्मीर के लोग जो हैं वो एक तरह से पाकिस्तान के प्रभाव में आ गए हैं और वो लोग जो हैं कई बहुत सारे लोग जो हैं पाकिस्तान के साथ जुड़ना भी चाहते हैं। बहुत सारे लोग नहीं जो नहीं चाहते होंगे जुड़ना, वो भी खुलकर ये बोलने के लिए तैयार नहीं है कि हम पाकिस्तान के साथ नहीं जुड़ना चाहते हैं। बात समझ रहे हैं? तो ऐसा क्यों हो रहा है? ये पाकिस्तान के उकसावे के कारण हो रहा है। बावजूद उसके भारत सरकार वहाँ बहुत सारी विकास योजनाएं चला रही है कश्मीर में और कश्मीर के लोगों के बेहतर भविष्य के लिए बहुत सारी योजनाएं चल रही है, बहुत सारे प्लानिंग्स वहाँ पे हो रहे हैं जिससे कि कश्मीर क्षेत्र का विकास ज़्यादा से ज़्यादा हो। ठीक है, चलिए, कोसोवो का मामला थोड़ा अलग है। वहाँ चुनी हुई मिलोसेविक की सरकार ने कोसोवो के अल्बानियाई लोगों के प्रति बहुत ही कठोर व्यवहार किया। मतलब कहा जा रहा है कि कोसोवो का मामला थोड़ा अलग है। जैसे कश्मीर के साथ उसको पूरी तरह से आप जोड़ के देख नहीं सकते हैं, कश्मीर का मामला अलग है और कोसोवो का मामला अलग है। वहाँ जो सर्बिया में जो मिलोसेविक की जो चुनी हुई सरकार है, वो कोसोवो के अल्बानियाई लोगों अल्बानियाई लोगों का मतलब क्या हो? कोसोवो की तो जनता है, जो 95 परसेंट जनसंख्या है, वो मुस्लिम जनसंख्या है। तो वो सारे जो 95 परसेंट लोग हैं, वो एक तरह से अल्बेनियाई ही कहलाएँगे, ठीक है? तो उसके प्रति जो मिलोसेविक हैं, मिलोसेविक वहाँ के नेता हैं, वहाँ के प्रधानमंत्री हैं सर्बिया के, उनका व्यवहार बहुत कठोर है। उनकी इच्छा थी कि कोसोवो सहित पूरे सर्बिया पर सर्ब लोगों का ही पूरा नियंत्रण हो। अनेक सर्ब नेताओं का मानना था कि अल्बेनियाई लोगों जैसे अल्पसंख्यक या तो देश छोड़कर चले जाएँ या सर्बों का प्रभुत्व स्वीकार करें। मैंने बहुत सारे लोग या मिलोसेविक का भी यह सोचना था, यह कहना था कि जो जो लोग देश से कोसोवो को अलग करना चाहते हैं वो लोग देश छोड़ के ही चले जाएं, देश अलग, देश को मतलब देश के एक प्रांत को अलग करने की बात ना करें। अब स्टूडेंट यदि हम कश्मीर की बात करें तो कश्मीर में भारत सरकार को एक साथ कई चीज़ों की चुनौती है। अलगाववाद पर अंकुश लगाना है, पड़ोसी पाकिस्तान और चीन चीन की रणनीति और युद्ध जैसी स्थिति का लगातार सामना करना है, और तब भी विकास की योजनाएं और बेहतरी का प्रयास सतत चालू है। भारत पर भी मानवाधिकार हनन का आरोप लगता है, लेकिन भारत की चुनी हुई कोई भी कल्याणकारी सरकार पर लगाया गया आरोप निराधार है। यानी कि मिलोसेविक जो कर रहे हैं वो मिलोसेविक को भारत के साथ जोड़कर नहीं देखना चाहिए। वहाँ की स्थिति अलग है और यहाँ की स्थिति अलग है, क्योंकि हम लोगों को एक साथ पाकिस्तान और चीन को भी देखना है, और उनकी जो पाकिस्तान की जो नीति है वो तो अलगाववादी है ही, है ना। भारत की का ही एक ज़मीन का टुकड़ा आज पाकिस्तान है, लेकिन वो पाकिस्तान हमारे देश के की और ज़मीन को लेना चाहता है, तो भारत ऐसा होने तो नहीं देगा। बावजूद उसके भारत जो है कश्मीर में विकास की योजनाएं चलाता आ रहा है और चलाएगा भी। ठीक है स्टूडेंट्स। अब स्टूडेंट्स आप सोच रहे होंगे कि एथनिक मैस्कर इन कोसोवो, जो हमने बताया आप लोगों को कि कोसोवो में जो जातीय नरसंहार हुआ तो क्या हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, उसके बारे में तो चर्चा अब तक नहीं हुई। तो चलिए अब आप, आपको बताते हैं कि कोसोवो में हुआ क्या। तो घटना है एक अप्रैल 1999 की, ठीक है। चौहत्तर वर्षीय बूढ़ी बूढ़ी औरत, उसका नाम है बतीसा होक्सा, है ना, अपने रसोई में सतहत्तर वर्षीय बूढ़े पति इज्जत, उनका नाम है इज्जत, के साथ बैठी ठंड से बचने के लिए आग ताप रही थी। बात को समझिएगा, चौहत्तर वर्षीय बूढ़ी माने काफ़ी बूढ़ी है ना, और उनके पति भी एकदम से माने उसको अधेड़ भी नहीं कहेंगे, एकदम बूढ़े कहेंगे, वृद्ध कहेंगे, है ना। तो उसकी पत्नी का नाम है बतीसा हक्स होक्सा और पति का नाम है इज्जत, है ना। ये लोग मुस्लिम हैं। किस देश के रहने वाले हैं? सर्बिया के। किस प्रांत के रहने वाले हैं? कोसोवो के। ये लोग कर क्या रहे थे? ये लोग आग ताप रहे थे, ठीक है। तभी उनका दरवाजा खोलकर पांच छह सर्ब युगोस्लाव सैनिक दंदनाते हुए अंदर आए और पूछा, बच्चे कहाँ हैं? बात को समझिएगा। वास्तव में सर्बिया की फौज उनके शहर में घुस आई थी, चारों ओर विस्फोटों की आवाज़ आ रही थी। ये घटना कहाँ की है? ये घटना कोसोवो के किसी ग्रामीण क्षेत्र की है, ठीक है। स्टूडेंट्स आगे स्क्रीन पे देखिए, बूढ़ी बतीसा हक्सा याद करती है कि सैनिकों ने उनके पति की छाती में तीन गोली मारा था। कितनी माने एक तरह से शर्मनाक बात है, एक बूढ़े व्यक्ति को सैनिकों ने तीन गोलियां मारी छाती में। तो स्टूडेंट्स आप समझने की कोशिश कीजिएगा, इसी को हम लोग कहते हैं मानवाधिकारों का हनन। यही है मानवाधिकारों का हनन। अभी अभी मैंने आपको बताया कि सर्बिया में एक चुनी हुई सरकार है, एक इलेक्टेड गवर्नमेंट है, वहाँ के प्रधानमंत्री चुन कर आए हैं, नाम है उनका मिलोसेविक, है ना। और अपने ही देश का एक प्रांत जो है कोसोवो, वहाँ पे वो नरसंहार करवाते हैं। किसके माध्यम से? अपने सैनिकों के माध्यम से, और वो भी बूढ़े बुजुर्गों को गोली मारी जा रही है। तो ये क्या ये अच्छा हो रहा है? बिल्कुल अच्छा नहीं हो रहा है, है ना। पति पत्नी ने किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा था, लेकिन कुछ नहीं बिगाड़ने के बावजूद भी देखिए क्या हुआ। अब बतीसा हक्सा बिल्कुल अकेली थी। बिल्कुल अकेली थी का मतलब ये हुआ स्टूडेंट्स कि उसके पति तो मर गए, है ना। उसके पास न मकान था, न पति और न शरीर पर पहने कपड़ों के अलावा और कोई चीज़। घर को पूरी तरह जला दिया गया था। स्टूडेंट्स आप समझ गए होंगे कि घर को जलाने का काम सर्ब सैनिकों ने किया होगा, ठीक है।
स्टूडेंट्स, अब आगे देखिए स्क्रीन पे समाचारों में आई यह घटना उन हजारों अल्बानियाई मुस्लिम लोगों के साथ हुए बर्ताव में से एक की सच्चाई बताती है। स्टूडेंट्स, ये तो एक घटना है, न जाने कितनी घटनाएँ हुई इस तरह की। और याद रखिए कि यह नरसंहार उस देश की अपनी ही सेना एक ऐसे नेता के निर्देश पर कर रही थी जो लोकतांत्रिक चुनाव में जीत कर सत्ता में आया था। यानी कि सर्बिया में इलेक्शन हुआ और इलेक्शन होने के बाद मिलोसेविक वहाँ के प्रधानमंत्री बने और प्रधानमंत्री बनने के बाद वो कोसोवो में नरसंहार करवाते हैं। ये अच्छी बात नहीं है, है ना, किसी भी दृष्टि से अच्छी बात नहीं है। कोसोवो को स्वतंत्रता मिले ना मिले ये अलग चीज़ है, लेकिन वहाँ कोसोवो के लोग तो अपना संघर्ष कर ही सकते हैं। कोई भी क्षेत्र ऐसा करता है, दुनिया के कई क्षेत्रों में स्वतंत्रता की मांग चल रही है और चलेगी भी, लेकिन इसका ये प्रत्युत्तर नहीं है कि एक चुनी हुई सरकार अपने सैनिकों के माध्यम से बूढ़े बुजुर्गों को घर में जाकर गोलियों से मार दे, उनका, उनकी हत्या कर दी, गलत है। जातीय पूर्वाग्रहों के चलते हाल के वर्षों में जो बड़े नरसंहार हुए उनमें संभवतः यह सबसे भयंकर था, सबसे वर्स्ट था। आखिरकार कई और देशों ने दखल दिया, इंटरवेन किया, तब यह क्रम टूटा। माने बहुत सारे देशों ने जो मिलोसेविक के द्वारा जो कोसोवो में इस तरह का कार्य किया जा रहा था तो उस पर बहुत सारी प्रतिक्रिया आई विदेशों से। कई देशों की सरकारों ने जो है सर्बिया से संबंध तोड़ दिया। तो बाद में वहाँ के प्रधानमंत्री को भी सोचना पड़ा कि अब आगे हमको कैसे क्या करना चाहिए। तो देखिए आगे, Milosevic lost power and was tried by the International Court of Justice for crime against humanity. Students देखिए इसका मतलब ये हुआ कि बाद में होता ऐसा है कि मिलोसेविक जो है वो प्रधानमंत्री पद से हट जाते हैं और उनके ऊपर मुकदमा चलता है। कहाँ पे? इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में चलता है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में चलता है। किस चीज़ के लिए? फॉर क्राइम अगेंस्ट ह्यूमनिटी, माने मानवता के विरुद्ध उन्होंने जो अपराध किया उस अपराध के लिए उन पर मुकदमा चलता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स हम लोग जंगल में नहीं रहते हैं, है ना। हम लोग हम लोग जो है जंगल का कानून नहीं मानते हैं, हम लोग एक प्रजातांत्रिक देश में रहते हैं। तो प्रजातंत्र की अपनी सीमाएं होती है, अपनी कुछ मर्यादा होती है, तो उन मर्यादाओं के तहत ही हमें जीना होता है और उन नियमों को मानना भी पड़ता है। चाहे कोई प्रधानमंत्री बन जाए, कोई राष्ट्रपति बन जाए, कोई सेना में बड़ा से बड़ा पदाधिकारी बन जाए, इससे क्या होता है? मानवता अपने जगह पे है और मानवता की रक्षा करना प्रत्येक व्यक्ति का धर्म है और सबको ये बात समझना चाहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स, इस टॉपिक को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग जो है कोसोवो में जातीय नरसंहार जो जेसीईआरटी के जेसीईआरटी CIVICS के पाठ्यपुस्तक के पेज नंबर बेरासी पे है और कुछ अंश तिरासी पे है, उसको आप देखने का ज़रूर प्रयास कीजिए। एनसीईआरटी का बुक आप पढ़ रहे हैं तो पेज नंबर छिहत्तर, पेज नंबर सतहत्तर पे ये उपलब्ध है, उसको आप देखिए। और साथ ही आप लोग यूरोप के मानचित्र को भी देखने का प्रयास कीजिए। यूरोप के मानचित्र में आपको Slovenia, Croatia, Bosnia Herzegovina, Serbia, Montenegro, Kosovo, Albania और मैसिडोनिया ये सारे देखने को मिल जाएंगे। और यदि कोई पुराना मानचित्र होगा स्टूडेंट्स तो उसमें आप युगोस्लाविया को देखिएगा। आपको ये जो देश हैं उनकी स्थिति को आप समझ जाइएगा। इसको हम लोग बाल्कन कंट्री भी बोलते हैं, इसको हम लोग बाल्कन देश भी कहते हैं। तो ये छोटे-छोटे देश हैं, लेकिन छोटा-छोटा देश है, लेकिन ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। और अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं जो हैं वो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इन देशों में घटित हुई है और इससे जो है वो हमारा समाज प्रभावित हुआ है और विश्व का, विश्व की जो राजनीति भी है जो युगोस्लाविया से प्रभावित हुई है। तो ठीक है स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही इस चैप्टर में। और अभी वर्तमान में जो हम लोग लोकतांत्रिक अधिकार चैप्टर पढ़ रहे हैं उस पर दो तीन वीडियो और मैं आपके समक्ष शीघ्र उपस्थित होऊंगा उसे लेकर। तो आज के लिए इतना ही, ठीक है स्टूडेंट्स। जय हिंद स्टूडेंट्स।